नमस्कार, आप देख रहे हैं देश आज। मैं हूँ रेखा कड़ाकोटी और सबसे पहले बात करेंगे उत्तरी कश्मीर के उरी सेक्टर की, जहाँ पर आज सेना के कैंप पर एक बड़ा आतंकी हमला हुआ। इस हमले में सत्रह जवान झुलसकर शहीद हो गए हैं और उन्नीस जख्मी हैं। जवाबी कार्रवाई में सेना ने चारों आतंकियों को मार गिराया है और इलाके में अब सर्च ऑपरेशन जारी है।
तड़के करीब चार बजे का वक्त था। उरी में बारहवीं बटालियन के कैंप में एक के बाद एक धमाकों की गूंज ने पास के ब्रिगेड हेडक्वार्टर तक में खलबली मचा दी। सेना के कैंप में ड्यूटी बदलने के बाद जवान अस्थायी टेंटों में सो रहे थे, तभी आतंकियों ने उनके टेंटों पर ग्रेनेड फेंकने शुरू कर दिए। आतंकी दो गुटों में बंटे थे। कुछ बैरक के पास पहुंचकर ताबड़तोड़ धमाके कर रहे थे तो कुछ कपड़ों के टेंट में आग के गोले बरसा रहे थे। पठानकोट हमले के बाद ये सबसे बड़ा आतंकी हमला है। धमाकों के चलते करीब 100 टेंट में आग लग गई। आग की चपेट में आकर 17 जवान शहीद हो गए और 19 जवान गंभीर रूप से जख्मी हो गए, लेकिन फिदायीन हमलावरों की ओर से फायरिंग फिर भी नहीं रुकी। आखिरकार हेलीकॉप्टर की मदद से बेस के अंदर पारा कमांडो उतारे गए। उन्होंने जवाबी कार्रवाई शुरू की। करीब छह घंटे के ऑपरेशन के बाद चारों आतंकी ढेर कर दिए गए। हेलीकॉप्टर की मदद से जख्मी हुए जवानों को एयरलिफ्ट करके अस्पताल में दाखिल कराया गया। 5 दिसंबर 2014 को इसी इलाके के मोहरा आतंकी हमले में 10 जवान शहीद हो गए थे, जबकि जनवरी में हुए पठानकोट हमलों में सात जवान शहीद हुए थे। 1990 में जब से जम्मू कश्मीर में हालात बिगड़े हैं, उरी में सेना पर हुआ ये सबसे बड़ा हमला है।
फिलहाल पाकिस्तान चिढ़ा हुआ है। कश्मीर में जो उन्होंने दो महीने से जो आतंक मचाया था, स्थानिक कुछ लोगों को हाथ में पकड़कर, उस पर सरकार ने काफ़ी अपील करने के बाद में वहाँ कुछ शांति प्रस्थापित हुई है। और इसके बाद बहुत ज़्यादा प्रयास हुआ था कि ईद के दिन वहाँ कुछ किया जाए, लेकिन हमारे यंत्रणा, राज्य सरकार की पुलिस, हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस, गृह मंत्रालय और स्थानिक नेताओं ने मिलकर ऐसा कुछ अप्रिय घटना होने नहीं दी ईद के दिन। और इसी से चिढ़कर उन्होंने यहाँ पर मिलिट्री कैंप पर हमला किया है।
इस हमले में जिन टेंटों में आग लगी, उसमें डोगरा रेजिमेंट के जवान थे। आशंका जताई जा रही है कि उरी हमले में शामिल आतंकी हाल ही में झेलम के रास्ते सलामाबाद नाले से घुसपैठ करके भारत में दाखिल हुए थे। उरी बेस कैंप से एलओसी बिल्कुल सटा हुआ है। बताया जा रहा है कि उरी में भी आतंकी लगभग उसी तरह तार काटकर कैंप में दाखिल हुए, जिस तरह से वो पठानकोट एयरबेस में दाखिल हुए थे। Abid Nabi, News World India, Srinagar.